नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी और ये है jhol momos। अब देखिए, बच्चे हो या बड़े, मोमोज़ तो सभी को खाना पसंद है, फिर चाहे वो स्टीम हो, फिर चाहे वो फ्राइड हो या तंदूरी मोमोज़ हो, कोई भी तरह के मोमोज़ हमें खाना बहुत पसंद है। पर आज जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ना, ये इतने बेहतरीन लगते हैं ना और कम तेल में बनाए जाते हैं। ये है jhol momos, इतने बढ़िया लगते हैं ना, आपने नाम तो सुना होगा, पर इसे आज ट्राई भी कर लीजिएगा। सबसे पहले हम मोमोज़ के लिए आटा गूंदेंगे, तो उसके लिए एक मैंने बर्तन ले लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो कप मैदा। मैदा डालने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच भरकर तेल, और अच्छे से मैदे के अंदर इन दोनों को हम मिला लेंगे। इस तरह से मिलाने के बाद थोड़ा-थोड़ा करके हमें पानी डालते जाना है और आटा गूंदना है। अब देखिए, मोमोज़ के लिए जो आटा है ना, वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम सॉफ्ट आपको आटा गूंदना है। इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें। कई बार क्या होता है, हम ज़्यादा पानी डाल देते हैं एक साथ ही और आटा नरम हो जाता है, तो ऐसी गलती मोमोज़ के आटे में बिल्कुल ना करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालती जा रही हूँ और आटा गूंदती जा रही हूँ। देखिए, मोमोज़ तो हम जैसे बनाते हैं वैसे ही बनाते हैं, वैसे ही बनाने इसमें भी, पर इसके साथ जो वो झोल है वो इतना बेहतरीन लगता है ना, मतलब आपको खाने में बहुत मज़ा आ जाएगा। आटा मैंने गूंद लिया है, थोड़ा सा तेल लगाकर हमें आटे को अच्छे से मसल लेना है। देख सकते हैं आटा ना ही ज़्यादा सख्त है ना ही ज़्यादा नरम है, बस ऐसा ही होना चाहिए। उसके बाद ढककर इसे हमें पाँच से दस मिनट के लिए रख देना है। जब तक ये इसे रेस्ट मिल रहा है ना, हम स्टफिंग बना लेते हैं मोमोज़ की, यानी कि फिलिंग। उसके लिए चाहिए हमें पत्ता गोभी। सबसे पहले मैंने मिक्सर जार ले लिया है, इसमें मैंने एक बॉल मीडियम साइज़ का पत्ता गोभी का काट कर डाल दिया है, एक कप गाजर, दो प्याज और दो हरी मिर्ची। इसे मैंने दरदरा पीस लिया। सभी चीज़ों को आपको पेस्ट नहीं बनाना है, दरदरा पीसना है। उसके बाद गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दें, सिर्फ आधी चम्मच तेल डालें और इसी के साथ ये दरदरी पीसी हुई सारी सब्जियाँ अच्छे से इसे दो मिनट तक भूनें। उसके बाद स्वाद के अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर और आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट, और इन सभी को आपको दो से तीन मिनट के लिए भूनना है। उसके बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच वाइट विनेगर यानी कि सिरका और एक चम्मच डार्क सोया सॉस। ऐसे हम दो से तीन मिनट तक और पकाएँगे तेज आंच पर ही। और लीजिए, ये पककर तैयार है हमारी मोमोज़ के लिए स्टफिंग। अब हमें इसे प्लेट में निकाल लेना है ताकि अच्छे से ठंडी हो जाए। इसे इस तरह से फैला ले और बाहर रखकर इसे अच्छे से ठंडा कर ले, क्योंकि गरम-गरम हम मोमोज़ के अंदर इसे नहीं डाल सकते हैं।
जब तक ये ठंडी हो रही है ना, पाँच से दस मिनट हो गए हैं आटे को रखते हुए तो हम आटे को देखिए इस तरह से अच्छे से मसल लेंगे और छोटी छोटी लोइयाँ इसमें से हम निकाल लेंगे। और इसे हम देखिए इस तरह से दोनों हाथ के बीच में मसल लेना है, चकले पर रख देना है। स्टफिंग यानी कि जो फिलिंग है वो भी ठंडी हो गई है। अब इस पर सूखा मैदा छिड़क कर हम जैसे पूरियाँ बेलते हैं ना, पूरी आटे की, वैसे हमें बेलनी है। देखिए ये जो पूरी है ना ना ही ज़्यादा मोटी होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा पतली, बस इस तरह से बेलते जाना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, तीन से चार पूरियाँ इस तरह से बेल लेंगे, उसके बाद हम मोमोज़ का शेप देंगे ताकि फटाफट फटाफट बनते जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैं बेलती जा रही हूँ और दूसरी साइड ना मैंने गैस को ऑन कर लिया, एक बर्तन रख दिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ पानी एक गिलास जितना, एक से दो गिलास जितना, और इसे ढककर हम गर्म होने देंगे क्योंकि मोमोज़ को हमें स्टीम करना है। अब देखिए ये जो पूरी बेल के रखी थी इसमें एक चम्मच जितनी ये फिलिंग यानी कि स्टफिंग डाले और इस तरह से मोमोज़ को आपको फोल्ड करना है। देखिए दोनों किनारों को जोड़ते हुए खींचे और दूसरी तरफ इसे खींच ले। आप देखिए ध्यान से, अगर मेरा बोलने का स्टाइल आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप देखिए मैं आपको तीन से चार ऐसे बनाना बता रही हूँ। आप कोई भी शेप दे सकते हैं, ज़रूरी नहीं है यही दीजिए, पर सबसे आसान यही है। देखिए दोनों किनारों को जोड़ते हुए बस आपको इस तरह से पैक करते जाना है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने सारे मोमोज़ बना लिए। अब आप इसे कोई प्लेट में, कढ़ाई में पानी डालकर भी स्टीम कर सकते हैं, पर मैंने क्या किया, इडली स्टैंड लिया है, इसमें मैंने थोड़ा-थोड़ा तेल लगा लिया है हर सांचे पर यानी कि हर मोल्ड पर, और इस तरह से मैं एक-एक करके मोमोज़ रखती जा रही हूँ। अब देखिए प्लेट में रखते हैं ना स्टीम करने के लिए तो उसमें छः से सात ही बनते हैं, और ये इडली स्टैंड है ना अठारह से बीस इडलियों का है, तो इसमें ना आपके एक साथ ही अठारह से बीस आपके मोमोज़ बन जाएंगे, इसलिए मैंने इसमें रखे हैं। अब देखिए पानी गर्म हो गया है तो ये स्टैंड को रख देंगे और इसे हम 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम करेंगे यानी कि बाफ पर रखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छे से स्टीम हो गए मोमोज़, तो इसे बाहर रखकर हमें ठंडा होने देना है। जब तक हम झोल बनाएंगे, दो टमाटर, दो प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची चाहिए इसके लिए हमें। गैस को ऑन कर लिया है, कढ़ाई रख दिए, इस पर हम डालेंगे सिर्फ एक चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए ना तो पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, आधे इंच अदरक के टुकड़े को बीच से काट कर डाल दे और इसे हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। उसके बाद दो प्याज इस तरह से मोटे टुकड़ों में कट किया हुआ, दो हरी मिर्ची इस तरह से कट की हुई, इसे हमें एक से दो मिनट तक भूनना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से एक से दो मिनट तक भूनने के बाद इसके अंदर आपको डाल देना है टमाटर। ये झोल बनाना बहुत ही आसान है और मोमोज़ के साथ इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इसे हमें एक मिनट तक इसी तरह से खुला ही भूनना है, ढकना नहीं है। इसे अच्छे से भून लीजिए। देख सकते हैं एक मिनट तक मैंने इसे भून लिया है। अब इसे ढककर हम मध्यम आंच पर पकाएंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए और मध्यम आंच पर यानी कि मीडियम फ्लेम पर पकाना है।
और देख सकते हैं टमाटर, प्याज अच्छे से सारी चीज़ें पक गई हैं। तो अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सबसे पहले आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक और अच्छे से मिक्स करते हुए एक मिनट के लिए हम इसे और पकाएँगे। तो यहाँ पर देखिए ये बनकर तैयार है। अभी ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है, ऐसे हमें पीसना है तो ये गर्म है तो गैस को बंद कर लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। जब तक मैंने एक मिक्सर जार ले लिया है, इसमें मैंने डाल दिए हैं दो चम्मच जितने मूंगफली, भुनी हुई मूंगफली आप कच्ची भी ले सकते हैं और एक बड़ा चम्मच सफ़ेद तिल। इन दोनों को हमें दरदरा पीस लेना है। देखिए इस तरह से दरदरा होना चाहिए, पूरा पाउडर नहीं करना है। उसके बाद मैंने एक और मिक्सर जार लिया है और इसमें हम ये जो प्याज, टमाटर और ये सब पका के रखा था ना, वो इसके अंदर डाल दें। साथ ही साथ एक गिलास पानी इसके अंदर डालना है, नॉर्मल मटकी का ही। और इसी के साथ ना जो हमने ये मूंगफली और तिल को पीस के रखा था ना, ये डाल दे और इसे ढककर आपको पीस लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। अब वही कढ़ाई में हम फिर से इसे डाल देंगे और इसी के साथ ना एक गिलास और पानी इसके अंदर डालेंगे। पानी डालने के बाद अच्छे से इसे हमें मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसे हमें पकाना है। तो यहाँ पर मैंने गैस को ऑन कर लिया है। ये कढ़ाई को फिर से रखेंगे और इसमें तकरीबन दो से तीन उबाल आए ना तब तक इसे हमें पकाना है। बस इसके अंदर हमें और कुछ भी नहीं डालना है, बस थोड़े से धनिया के पत्ते डाल दे। आपने देखा ये बहुत ही कम मसालों में और झटपट से बन जाता है। और झोल में देखिए कोई ऐसी खास सब्जी भी नहीं है। प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची तो हमारे घर पर होती ही होती है। देख सकते हैं इसमें दो से तीन उबाल आ गए हैं और हमारा झोल बनकर भी तैयार है। सच बताओ ना, ये मोमोज़ के साथ तो अच्छा लगता ही है, पर इसे आप चावल के साथ खाएँगे या ऐसे ही सूप के तौर पर भी पियेंगे ना, बहुत ही बेहतरीन लगता है। हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। आपने देखा है सिर्फ एक चम्मच तेल में ये बना है तो बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसे खाया कैसे जाएगा jhol momos को? सबसे पहले एक बाउल में आपको ये बनाए हुए मोमोज़ डालने हैं और ऊपर से गर्मा गर्म झोल डालें और इसे फटाफट से खा लें। बच्चे हो या बड़े, खाना पसंद भी करेंगे। तो आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है। और मुझे कमेंट्स बताइएगा कैसी लगी रेसिपी और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.